हेलो फ्रेंड्स नमस्कार मैं अनुभापांडे अनुभाज क्रियेशन में आपका बहुत बहुत स्वागत है आज मैं अपने नए वीडियो के साथ आई हूँ फ्रेंड्स और इसमें मैं आपको एक बहुत ही कुप सूरत सा डिजाइन दिखा रहे हूँ यह डिजाइन टू प्लस टू प्लस टू करके और टू प्लक्स इस्टरा फंदाले लेना है इससे यह डिजाइन हमारा बन करके खुप सूरत और अच्छा तयार हो जाएगा तो इसे हम बनाने के लिए देखे फ्रेंड्स यह हमारा बूल है और दस नमबर की सलाइया है दस नमबर की सलाइय से मैं यह डिजाइन बनाई हूँ और देखी टू प्लस टू करके बना है और टू स्टिज इस्टरा लिने हैं हमको इस तरह से ये डिजाइन लेडिस ब्लाउस बनाने के लिए लेडिस कारडिगन का बॉडर बनाने के लिए और बेवी स्टर बनाने के लिए किसी भी जेंस हाप्स्टर पर भी आप डाल सकती हैं पेट की तरफ अगर पड़ेगा तो बहुत ही खुबसूरत लगेगा यह डिजाइन फैलने वाला डिजाइन नहीं है इस तरह से ही रहेगा तो चली फ्रेंड्स इसको हम बनाने जा रहे हैं और अगर अगर आप मेरी चैनल में नए हूँ तो लाइक सेर सब्सक्राइब करें ब बताते हैं देखे फ्रेंड्स यहां मैंने इतना बाइस बंदा डाल करके और थोड़ा बॉर्डर जैसे बना लिया है उल्टा उल्टा अब यहां मैं चार सलाई बुन लिए हूँ अब पांचवे सलाई में और रांग सल साइड है इसी तरफ से यह डिजाइन सुरू होगा तो पहले हम किनारे का एक फंदा इस तरह से उल्टा बुन लोंगे और फिर उनको आगे करें दो फंदा सीधा बुने यह हमारा उल्टा साइड है रॉंग साइड में इस तरह से दो फंदा सीधा और दो फंदा उल्टा चार सलाईों का यह डिजाइन है एक दो फिर दो उल्टा, फिर दो सीधा, फिर दो उल्टा, दो फंदा सीधा इसी तरह से हम सारे फंदों को बुन लेंगे तो देखे फ्रेंट्स, अब किनारे पर मेरा ये तीन फंदा बचा हुआ है तो दो फंदा हम उल्टा बुनेंगे और एक फंदा इसी तरह से उल्टा ही बुन लेंगे तो ये हमारा सीधे से उल्टा आएगा ये हमारा एक सलाई कम्पलीट हुआ दूसरे सलाई में फंदा देखिए जो फंदा जीस तरह से है उसको उसी तरह से हमको बुनना है तो पारला फंदा हम स्लिप करेंगे और दो फंदा सीधा बुन लेंगे ये मैंने रांग सलाई में बैक साइड से इसे उल्टा बुना था और सीधे साइड में मैं इसे सीधा बुनोंगे बैक साइड से मैंने इस फंदे को दो फंदे को पीछे से उल्टा बुना था और हम सीधे साइड से दो फंदा सीधा बुनेंगे और दिखे फिन प्रिंट्स अभी ये हमारा दो फंदा सामने से बाइट साइड से मैंने इसे सीधा बुना था और सीधी से इधर से मैं इसे उल्टा बुनूंगे दो फंदा उल्टा फिर हमारा ये जो फंदा जिस तरह से है उस तरह से हमको चार सलाई इसे ही बुनना है दो फंदा उल्टा और दो फंदा सीधा बस द्यान देना है कि जो फंदा जिस तरह से है उसी तरह से हमको बुनना है अब देखिए दो फंदा हमारा कंप्लीट हुआ अब हम क्या करेंगे यहां से अब हम पाला फंदा उल्टा हमारा हो गया और दो फंदा हमको सीधा बुनना है दो फंदा सीधा और दो फंदा उल्टा तो इस सलाई को भी हम इस तरह से बुनेंगे यह हमारा तीसरा सलाई है देखिए फ्रेंट्स तीन सलाई हमारा कंप्लीट हुआ अब चोथे सलाई में हमको देखिए क्या करना है चोथे सलाई में हमारा ही डिजाइन बनेगा तो हम पहला वाला फंदा हमारा सलीप कर लेंगे और दूसरे वाले में देखिए फ्रेंट्स अब हम यह दोनों फंदों में से दूसरा फंदा पहले इस तरह से ऐसे बुनेंगे पहले बुन लेंगे और दूसरे वाले फंदे को इस तरह से बाद में बुन लेंगे फिर हम दो फंदा उल्टा बुनेंगे सीधा उन करें दो फंदा है देखिए तो पहले हम इस फंदे को इस तरह से बुनेंगे दूसरा वाला फंदा पहले बून लेंगे और फिर उसके बाद हमारा फंदा इसी में रहे गा अब पहले वाले फंदे को भी इसमें ही बून करके अब ये दोनों फंदा एक साती किरा देंगे फिर दो फंदा उल्टा फिर उनको आगे करें अब देखे फ्रेंट्स ये वाला जो दो फंदा हमारा है अब हम पहले इस फंदे को इस तरह से ऐसे बूनेंगे फिर यहां हमारा ये वाला फंदा है इसको इस तरह से बून लेंगे तो यह हमारा दोनों फंदा बुन जाएगा, फिर हम दो फंदा उल्टा, इसी तरह से हम पूरी सलाई सीधे फंदे में ही डिजाइन बनेगा, फिर दो फंदा उल्टा, दूसरे फंदे को पहले बिने और पहले फंदे को बाद में बुने, अब दिखे फ्रेंट्स, यह हमारा चार सलाई कम्पलेट हुआ, अब हम फिर उसी तरह से बुनाई करेंगे, यह हमारा पीछे से इस तरह से दिखेगा, अब हम पहला फंदा इस तरह से उल्टा बुने फिर दो फंदा सीधा फिर दो फंदा उल्टा फिर दो फंदा सीधा दो उल्टा ऐसे ही हम इस तरह से रिपिट करते जाएंगे तो चलिए फिरंट तीन सलाई इसको हम इस तरह से बुन लेते हैं उसके बाद हम डिजाइन बना करके आप दिखाते हैं सीधे पर सीधा भुनना है और उल्टे वाले फंदे पर उल्टा भुनना है इसी प्रक्रिया को हम बार-बार रिपिट करते जाएंगे देखिए पीछे से हमारा ये इस तरह से दिखेगा और सामने से हमारा डिजाइन ऐसे रहेगा तो कुछ थोड़ा और डिजाइन बना देते हैं तो इसके बाद आपको समझ में आ जाएगा देखिए फ्रेंट्स अब फिर ये हमारा तीन सलाई यहां से कंप्लेट हुआ अब चोधे सलाई में हमको फिर उसी तरह से इस डिजाइन को बनाना है पाल फंदा स्लिप करें और दो फंदों के साथ इस तरह से फिर दो फंदा उल्टा पुने यहा हमारा देखिए इस तरह से बन करके तयार हो जाएगा तो चलिए फ्रेंट्स इसे मैं और बना करके दिखा देते हूँ देखिए फ्रेंट्स बन करके डिजाइन हमारा इस तरह से दिखेगा यही डिजाइन है बहुत के उपसूरत लग रहा है तो चलिए फ्रेंड्स बनाईए और इंजुआई किजिए तैंक यू